बहुत बड़ा स्कोर बना दिया है बंगला देश की टीम ने और अब देखने में ये दिल्चस्प रहेगा क्या भारती टीम बना पाएगी मुस्ति फिजूर रह्मान पहला ओवर लेके आ गए हैं लेकिन बहुत बड़ा स्कोर बनाया है बंगला देश ने आज 30 बालों में 131 रंच आईए और पिछला मुकाबला बंगला देश की टीम ने जीता था भारती टीम से और ये भारत की लिए एक चनौती पूर्ड मुकाब झालेंगे और ये लिजे रोह स्र मा बड़े श़र्मा बड़े शोड के लिए गए है और देखिए च्छक्का भी पराब्द करेंगे जी हा और रौह स्रमा को आप सोटॉ-प्लेंड डिलीबरी करेंगे तो ये छोड़ते नहीं है बड़े शोड़ के जाते हैं और द बहुत बड़ी है भारतिये टीम 131 रन बनाने है इसका मतलब इस मुकाबले में ताबड तोड बले बाजी होने वाली है लगबग हर बॉल पर और ये लीजे स्लोर डिलेबरी चकमा खाए रोई शर्मा मिस्त पजूर रह्मान बढ़िया कमबैक लाजबाब तरीके से कमबैक कर के देखाया है इनोंने यहां यह कमबैक बहतरी था 28 वाल में अभी भी 125 चाहिए भारतिये टीम को लेकिन देखिए पिछली बॉल रोई शर्मा बीट हो गए थे यह देखिए अगर आप बहुत करीब से देखेंगे और अच्छी डिलेबरी अच्छी कटर बॉल बहुत स्लो थी और यही कारणता रोई शर्मा समझ नहीं पाए दो वालों में मात्र चेरन और अब 30 रिवाल करेंगे मुस्तिफिजुर रह्मान यह भी लेक साइट पे है यह भी पुल है और यह लीजे को और चौका रोईट को मिल जाएगा और देखिए पीछे जो भारतिये टीम के द पुटी लेंट करेंगे और रोई सर्मा बक्सते नहीं है और एक बार फिर से नज़र डालेंगे उस शौट पर यह देखिए क्या जबर जस्त अंदाज में जड़ा है शौट को तो देखिए तीन बालों में दस रन बना लिये हैं फीट का चबाब पत्थर से दे रहे हैं रोई सर्मा और अब चौती बाल करेंगे मुझत फजुर रह्मान 27 में 121 रन अभी बीच आई है भारतिये टीम को आसान नहीं होगा यह मुकाबला ओ ये देखिए क्या बात है टाइमिंग दिखाई है और इतनी खूबसूरा शौट लगाई है ना रोई सर्मा ने और देखिए क्या सपूर्ट मिल रहा है आज इनको ओ क्या कूल नजर आ रहे हैं वहतरीन फुटबर्ग और फुल कॉन्फिडेंस यहां पे नजर आते हुए रोई सर्मा और अच्छी पारी खेल रहे हैं लगातारंस बटो रहे हैं कमाल का प्रदर्सन कर रहे हैं क्योंके छके यवरजस तरीके से आ रहे हैं और अब 26 में 117 चाहिए 14 पे पहुँच गया है भारती टीम का स्कूर मुस्तिफिजूर रहमान अब क्या करेंगे अब क्या रननीती रहेगी इनकी ये देखना भी दिल्चस्प रहेगा जियां पांच भी बॉल करेंगे सामने रोई शर्मा है अच्छे फॉम में बड़े शॉर्ट लगा रहे हैं और एक और बड़ा शॉर्ट और देखिए कमाल का च्छका जड़ा है डीप पॉइंट पे और देखि ये पूरा शपोर्ट है रोई शर्मा को आजा तूकि बड़ा स्कूर है और भारतिये दर्सक भी जानते इतना बड़ा स्कूर अगर चेस करना है तो आसान नहीं होगा और जब आसान नहीं होगा आठ तो तोड़ी सी महनत लगती है और प्रयास कनने पड़ते हुए अब 25 व पॉल और देखिए एक बार फिर से कमाल की पोजिसन पे आए और प्यार से और भैतरीन टाइमिंग के वल पे एक और चौका बटोरिंग है और देखिए बैक फूट पे गए हैं पूरी तरीके से फिरीच का आप भरपूर उपयोग कर रहे हैं रोईश शर्मा एक लाइक तो ब परी ती इन सबी गेंदों के बीच लेकिन उसके बावजूद भारतिय टीम ने कैसे ना कैसे करके मैनेज किया और अब यससबी जैसबाल तैयार है बले बाजी के लिए हसन महमूद आये हैं ओवर करने के लिए लेकिन यससबी जैसबाल किस परकार से केलेंगे इस चीज़ पर बहुत निर्वर करती है भारतिय टीम अगर इनका बला चलता है तो निच्ची भारतिय टीम यह मुकाबला जी सकती है और नहीं चलता है तो थोड़ी मुसीबत होगी क्योंकि इस पिन अच्छी खेलते हैं फास्ट बॉलिंग भी अच्छी खेलते यह बहतरीन फॉम में पिछले मुकाबले में अच्छी पारी खेली और यह लिजए पहली वाल पे अच्छा फुल शॉट दो दो फील्डर के बीच में से देखिए शॉट निकाला है इनोंने और यह इनकी चत्राई है यह इनकी तागत है और यह सजबी जजवाल नए है योबा है योबा जोस आक अक्रमक ता इनके पूरी बलबाजी में हमें नजर आती है और देखिए पहली वाल पे चौके के साथ अपना खाता खोला और दूसरे ओबर की सुरुआत करे यह कई ना कई मानसिक दबाओ गेंदबाज के उपर डाला है इनोंने और अब दूसरी वाल खेलेंगे यह सजबी जजबाल तेईस में एक सो तीन चाहिए और यह देखिए फुल टॉस कर दी है दबाओ में गेंदबाज ने है तो यही होता है अगर पहली वाल पे बड़ा शौट आ जाए तो गेंदबाज अपने आप दबाओ में आ जाता है और देखिए एक और खूबसूरा शौट एक और बड़ा शौट और एक और चुका यहसस भी जजबाल के बले से आया इस बार लेकि रोहित ने तो कमाल किया था पहले ओबर में और अब दूसरे ओबर में बारी है यहसस भी जजबाल की और च्छबर जस अंदाज में खिले हैं मैं समस्ता हूँ इससे बहतर बले बाजी कोई हो नहीं सकती और महमूद कहीं न कहीं धबाओ में हैं और धबाओ का कारण एसस भी जस्वाल की ताबर तोड बले बाजी क्या भारतिय टीम ये मुखाबला जीत पाएगी अभी भी कोई भी कुछ भी कह पाना बहुत मुस्किल है क्योंकि जो रिक्वाड रन रेट बो लगातार बढ़ रहा है लेकिन मैं आप सभी से अन्रोध करूंगा एक बार भारतिय टीम के लिए लाइक कर दीजे चैनल को सस्क्राइब कर दीजे और कमेंट में जैहिंद लिख दीजे और चैस फोर्म में नजर आ रहे हैं और भारतिय टीम का स्कूर अब पहुंच गया है 38 रन जीरो विकेट के नुकसान पे तीन बाल हुई हैं अभी भी तीन बाल बची हैं महमूद क्या कोई नई रन नीती अपनाएगा मैं समझता हूं कप्तान को रन नीती के साथ गेंदवास से भी बहुत करीबी मामला मुझे लग रहा है आउट ना हो जाएं और एमपार आउट दे देंगे भारतिय टीम ने पहला विकेट गबाया और मुझे यह देखना होगा क्या यह रन आउट हुई या एल पी डवलू यह बहुत करीबी मामला है यहां पे ऐसा प्रतीत हुआ मानों यह एल बी यह रन आउट होके गए हैं देखिए यतिनी बड़ी गलती कर दी है यहां पे जजबाल ने और इनी गलती से सबक लेना चाहिए इन बलेबाजों को लेकिन अच्छी पारी चौदा रन की चोटी पारी ज्यादा बॉल इनोंने बेश्ट नहीं करी और अब देखि होगा पांच भी बॉल पे महमूद क्या करते हैं बीस बालों में और अब चाहिए यहां पे तिरान बेराइन और विराट कोईली ऐसा बहुत कम पहली बार मतला बहुत कम बार देखते हैं कि आते ही छका लगाना विराट कोईली ने आज बैतरी शौट केला है और उनको पता है कि रिक्वार्ड रंडेट लगातार वर्ड राय अगर मैं आकर बड़ा शौट नहीं लगाऊंगा तो निच्चती भारती टीम पीछे हो जाएगी और दोस्तों जो लोग इस मुकाबले को देख रहे हैं एक बार भारती टीम के लिए सपोर्ट कर दीजे एक लाइक कर दी कमेंट में जैहिंद लिख दीजे आपका नाम लिख दीजे और चो लोग हमें लगातार सपोर्ट करते हैं उनका बहुत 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 दिल से सौगा अभी नंदर उन्नीस बार पे 87 चाही है अब एक बार फिर से विराट कोईली फास्ट गेंद बाजी के खिलाब भी रिव कॉलर के खिलाफ रिवर्स विप लगाया देगी आसान होता नहीं है लेकिन बराट कोईले कैसे बलबाज है कटनाई को भी आसानी आसान कर देते हैं और देखिए ये रिवर्स विप चौका देखे जाएगी 18 बाल में अब 83 चाही है भारतिये टीम को 48 रन दो ओवर में बना अच्छा है टार्गेट जो दिया गया ये बहुत अच्छा है और जो रन बनाने की गती भारती टीम की ये भी अच्छी है लेकिन थोड़ा सा और प्रयास करना पड़ेगा तसकिन एहमद आये हैं तीसरा ओवल लेके तेज तर्रार गेंदबाज हैं अच्छे गेंदबाज एक्सपीरियंच गेंदबाज अब बहुत लंबे समय से बंगला देश के लिए खेल रहे हैं और ये लीजिए पहली वाल फुल टॉस कर दी और देखिए अगर आप एक्सपीरियंच बले बाज हैं तो उससे जादा तो रोई सर्मा है रोई सर्मा को फुल टॉस करेंगे तो रोई सर्मा स्टैंज में भेजए हैं और देखिए चकाब बटो रहा है जैंग्स धूस्तों एकवाल लाइक कर दीजे रोई सर्मा के लिए भारतिये टीम के लिए जबर जस अन्दाज में बले बाजी भारतिये ये तीम के दौरह लगातार हमें दिख करेंगे 17 बाल 77 रन राइट आम फास्ट बॉलर है तसके नहमत लेकिन पहली बाल फुल टॉस करना इनके लिए तोड़ा सा मुसीवत भरा हो सकता है पर एक बार फिर से गेंदवाजी करेंगे पुल करने का प्रयास बारी के नारा लगा देखी बाल बले पर नहीं आई थी लेकिन ये भाग है ये किसमत है ये रोएश सर्मा की बहुत ही वेतरीन तरीके से यहाँ पर देखिए आउट हो सकते थे बाल बाल बचे रोएश सर्मा ये जो दौआएं आप लोगों की हैं जो लोग ये मुकाबला भारत भारत को सपोर्ट करने के लिए देख रहे हैं लाइक कर दीजे और एक बार फर से तैयार हैं तीसरी बाल करेंगे तीसरे ओबर की ओ किया बात है कमाल की गेंद बाजी तसके नहमद कमाल का ये कमबैक करके दिखाया है इनो ने तेकि ये रोएश सर्मा जैसे बले बाज अग आप समझ आईए कि गेंद बाजी में कुछ ना कुछ तो है कितनी घुपसूरत क्या लेंट थी क्या गती ती और यही होता है जब आप सही लेंट और सही गती से गेंद बाजी करते हैं पंद्रा में अब 73 चाहिए धीरे धीरे भारत इस मुकाबले में पिछड रहा है जिया आसान बिलकुल नहीं होगा भारतिय टीम के लिए बची हुई तीन वालों पे तीन छक्के चाहिए भारतिय टीम को अगर रोई सर्मा लगाने में असमर्त रहते हैं तो भारतिय टीम में मुकाबला आर सकती है लेके निसी बीच एक और बड़ा शॉट और ये लीजए इस ब दरते ही नहीं है और बड़ी से बड़ी चुनौती का सामना डटके करते हैं और देखिए एक और छक्का जड़ा है उन्होंने जवर्चस अंदाज में जड़ा कमाल का शॉट जड़ा और चौसट रन पे पहुँच गया है भारतिय टीम का स्कूर एक बिकिट के नुक्सान पे अब चौदा बाल पे सरसर चाहिए क्या भारतिय टीम बना पाएगी क्या कोई चमतकार कर पाएगी कोई यहां करिसमा देखने को मिलेगा सारी प्रौवर्वल्टी इस यहां पे लगा लीजिए चुक्य छक्के के बिए यह लीजिए एक और डॉड डिलेबरी और एक और भारत की लिए खत्रे की घंटी जिया यह खत्रे की घंटी है भारत के लिए रोहे शर्मा को एक बार फिर से च्छका दिया है तसके नहमद ने और देखिए अब मुस्किल होता जा रहा है भारतिय टीम के लिए अगर एक और शॉट आप लेंट रग दी अगर एक और इसी घ हती के साथ गेंदवाजी कर दी तो रोईस सर्मा मुस्किल हो जाएगा हलाकि अंतिम बॉल फुल टॉस डिलेबरी बड़ा शौड मेंड विकेट पे च्छका जड़ा जरूर है लेकिन अभी भारतिय टीम के लिए मुसीबत खतम हुई नहीं है बहुत बड़ा टार्गेट चेस करना है और अब श्ट्राइक पे विराट कोईली है और देखिए गेंदवाजी करने कौन आया है ये तो कप्तान स्वयम आगए बंगला देश के जिहां सकीवल हसन गेंदवाजी करने के लिए आया है चौता ओवर करेंगे चौते ओवर की पहली वाल करेंगे तामने का आ गया है और कोईली देखिए क्या बात है क्कोईली क्या जबर जस अंदाज में बलेवाजी कर रहे हैं अदबुद अदबुद यहां पे प्रदर्शन चौते ओवर की पहली वाल पे च्छका कप्तान के खिलाफ यहां पे विराट कोईली ने जड़ा है और अब 11 में चा का बला किसी भी करवड वदल सकता है लेकिन जब तक विराट कोईली जैसा बलेवाज है तब तक वारतिय टीम की उम्मीदे बरकरार और एक और च्छका एक नहीं दो दो च्छके और देखिए क्या यहां पे एटिट्यूड है क्या यहां पे अग्रेशन है विराट कोईली क जवरजस्त बलेबाजी कमाल का प्रदर्सन और इसलिए हम किंग कोईली कहते हैं इनको चेजिंग मास्टर कहते हैं सौथे ओबर की दो वाल हुई है अब दस में चाहिए उननचास रन देखिए अभी भी बंगला देश के पास मौका है विकेट अगर मिल जाएं तो यू सकता है ये बहूँची गई है वाल ले कि निकल गई और इस देखिए सभी की सासे थम गई होगी जब ये शोर्ड लगा था विराटको के बले से चूंकि बहुआत उची गई थी वाल और ऐसा लगा था मनों कि अब तो आउट है विराटको को लिए लेकिन देखिए आ आस्मान में गई है बहुत उची ही और ये देखिए बहुत करीबी मामला यहाँ पे लेकिन यहाँ पे बच गए है बराट कोईली चंता की कोई बात नहीं है भारत के लिए नोबाल 43 रन मकाबला भी बांकी है पिच्चर भी बांकी है बराट कोईली लगातार है ट्रिक चरदी है उन्होंने च्छको की और चबर जसंताज में खेल रहे हैं कमाल की बल्ले बाजी कर रहे हैं और एक बार फिर से उसी परकार का शौट लेकिन इस बार आउट हो सकते हैं और ये लीजे कप्तान सकीबल असन ने फिराट कोईली को फसाया है देखिए एक ही लेंद पे गेंद बाजी करी और फिराट कोईली ने भी घल्ती कर दी उपिछली बाल पे बाल बाल बचे थे लेकिन इस बार गल्ती हो गए इनकी और देखिए बिलकुल पहंडरी के किनार है लेकिन अभी पत Θा है लेकिन ड्रह स्पर्मा पहँच गए हैं और यह ने सोंद्ट कर सकते हैं इनके पास काबिलyyत है च्धा पर से उसी परकार की गेंबाजी लेकिन रोहे स्थरमा कोई गल्ती नहीं करेंगे इन्हों पूरी तागा जोग दी थी और देखिए सौगत कर दीजिए अब रोष सर्मा का एक लाइक तो बनता है दोस्तो भारतिय टीम को जीत दिलाने में इनका अहम रोल हो सकता है इस मुकाबले में एक लाइक तो बनता है रोष सर्मा के लिए भारतिय टीम के लिए और चैनल को सस्क स्क्राइब का बटन उसको दबा दीजिए और कमेंट में चाहिंद लिख दीजिए अंतिम बॉल ये बहुत मतपूर है इस पर बड़ा शौट चाहिए और बड़ा शौट आ गया है रोहिश शर्मा एक बार फिर से दिखाती हुए अपनी पावर और देखिए क्या चबर चाहि लाज में पारी खेली है अक्सर हमने देखा है रोहिश शर्मा चपर चस्त खेलते हैं और देखिए हुसेन आये अंतिम ओबल लेके पर ये भी स्पन है कामने रिंकू सिंग है रिंकू सिंग ने अभी एक भी बॉल खेली नहीं है तो कही ना कही भारत के लिए थोड़ी सी च करोगा लेकिन पहली वाल क्या बात है रिंकू सिंग एक वार फिर से साविद करते हुए कि क्यों ये भारती टीम के लिए पनिसर का रोल नवाते हैं इसलिए नवाते हैं क्योंकि इनके पास वो च्छमता वो कला वो काविलिया सब कुछ नजर आती है और देखिए पहली वा चमतकार कर सकते हैं या हुसेन कोई चमतकार यहां पर कर सकते हैं या फिर रिंकू सिंग का बला चलेगा रिंकू सिंग का बला चलेगा एक नहीं और अब तो दो दो चके चड़ दी हैं रिंकू सिंग ने ये मुकाबला भारतीय टीम जीश सकती है अभी भी तो देखिए मु को सिंग जिस अंदाज में खेल रहे हैं जिस मुमेंटम में जिस लाइम है उसे देखके लग रहा है मानो भारतिय टीम सायद ये मकाबला जीच जाए जी हाँ भारतिय टीम ये मकाबला जीच जाएगी ऐसा लग रहा है मानो अभी कुछ भी कहना मुस्किल पांच में होवर की तीसरी वाल एक बार फिर से करी जाएगी और ये वाल भी बहुत माधबूर रहेगी जी हाँ लेकिन इस बार बार में कनेक्सन अच्छा बना नहीं नीचे फिल्डर जा रहे हैं अगर ये के ओ ये भी निकल गई है ये भी निकल गई है वाल क्या बात है रिंको सिंग बहुत ज़्यदा दिल थाम देने वाला शौर था क्योंकि बहुत ज़्यदा उंचाई बहुत ज़्यदा उंचाई पे गई थी बाल ऐसा लग राता मानो बांडी लाइन तक पहुँच नहीं पाईगी लेकिन अंत में पहुँच गई है और देखिए रिंको सिंग क्या बात है यहां पे तीन बाल पे अभी भी तेरा चाहिए हुसेन क्या कोई चमतकार करेंगे क्या यहां पे रिंको सिंग ही कुछ चमतकार करेंगे तीन बाल पे तीन चक्के जड़ दिये हैं और वैतिरीन अंदाज में जड़ दिये हैं इस बार एरिया बदला इस बार जड़ा है लॉंगान के उपर से ये भी छे रने और देखिए रिंको सिंग ने कमाल कर दिया है इस मकाبلे में पूरी जी जान लगा दिया और देखिए भारतिय टीम अब इस मकाबले में पकड़ बना चुकी है और अब ऐसा लगड़ा है मानो भारतिय टीम ये मकाबला चीज सक्ति यहां से और देखे सकीब अलसान आये हैं गेंदबाज से बाचीत कर रहे हैं और देखे खनी भी फड़ेगी लेकिन दोस्तों एक बार रिंको सिंग के लिए लाइक कर दीजे भारतीय टीम के लिए लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे कवेंट में चैन लिख दीजे आपका नाम लिख दीजे आपका सपोर्ट हमारी लिए लगातार बना रहना चाहिए और अब दो बाल में साथ चाहिए जिहां रिंको सिंग और ये लीजिए ये भी चली गई है तरसक दीरगा में और ये भी चैरन है तो अब भारतिय टीम ने स् ये मातर एक रंग जीत के लिए और अगर नहीं भी आता है तो मुकाबला सुपर ओवर में जाएगा क्या वैतरीन कमबैक है ये क्या कमाल का कमबैक है दोस्तो सीरे चल रही है भारत बनाम बंगला देज के बीच ये तीसरा मुकाबला है जिसमें यहाँ पर भारतिय टीम ऐसा लग रहा मानो जी जाएगी पिछले दो मुकाबले दोनों ही टीमों ने एक एक जीते हैं और अब अन्तिम बॉल करी जाएगी और ये बॉल बहुत मतकूर रहेगी अगर इस बॉल पर विकेट या फिर डॉट निकाल देते हैं और ऐसा लग रह नो ये लीजे कुछ नई तकनीकी करने का प्रयास ता लेकिन अस अपल रहे लेकिन रल ले लिया है और भारतिय टीम ने उस सिंगल के साथ मुकाबला जीत लिया है तीन विकेट से दोस्तों एक बार लाइक कर दीजे भारतिय टीम के लिए वारत देश के लिए चैनल को सब् झाल